हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
मित्रों, ज्योतिष रतन लाइव चैनल के इस कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। मित्रों, आज हम आपके सम्मुख बारह राशियों का राशिफल लेकर के उपस्थित हुए हैं, मेष राशि से लेकर के और मीन राशि तक। और ये जो बारह राशियों का राशिफल है, ये माह मई 2020 के लिए है और हम एक एक करके सभी राशियों की चर्चा आपके साथ करेंगे। और अभी आपके साथ हम जो चर्चा करने जा रहे हैं वो तुला राशि के जो जातक हैं उनके राशिफल के विषय में चर्चा करेंगे। लेकिन जैसा कि हर बार हम आपको राशिफल की चर्चा करने से पहले आपको ग्रहों की गोचर में स्थिति से भी अवगत कराते हैं, ठीक बिल्कुल उसी तरह इस बार भी हम आपको पहले जो वर्तमान में ग्रहों की गोचर में स्थिति है उससे अवगत कराएंगे, क्योंकि इन ग्रहों की स्थिति के ही आधार पर यह आपका राशिफल तैयार किया जाता है। तो आइए मित्रों जानते हैं सर्वप्रथम सूर्य ग्रह को लेकर के। तो सूर्य ग्रह जो कि वर्तमान में अपनी उच्च राशि मेष में संचार इनका हो रहा है और मेष राशि जो है आपके कुंडली के सप्तम भाव, जिसको हम सेवेंथ हाउस भी कहते हैं, उसमें स्थित है। और चौदह मई को ये अपना राशि परिवर्तन करेंगे और ये अपनी इस मेष राशि से निकल करके अपनी शत्रु राशि वृषभ में प्रवेश करेंगे। और वृषभ राशि मित्रों आपके कुंडली के अष्टम भाव यानी कि एट्थ हाउस में स्थित है। यहां पर इनकी युति इस अष्टम भाव में अपने शत्रु ग्रह शुक्र के साथ बनेगी तथा 24 मई तक अपने मित्र ग्रह बुध के साथ भी इनकी युति इस अष्टम भाव में वृषभ राशि में बनेगी। मंगल ग्रह, मंगल ग्रह वर्तमान में अपनी उच्च राशि मकर में संचार कर रहे हैं मित्रों। और मकर राशि आपके कुंडली के चतुर्थ भाव, जिसको कि हम फोर्थ हाउस भी कहते हैं, उसमें स्थित है। लेकिन अति शीघ्र ये मंगल यहां से अपनी उच्च राशि में जहां पर ये इस समय विराजमान है, यहां से ये इस राशि का परिवर्तन करेंगे और वो राशि, राशि परिवर्तन इनका चार मई को होगा। चार मई को ये इस राशि से निकलकर अपनी शत्रु राशि कुंभ में प्रवेश करेंगे मार्गी एवं उदय अवस्था में। और मित्रों, कुंभ राशि आपके कुंडली के पंचम भाव यानी कि फिफ्थ हाउस में स्थित है। अब आते हैं बुध ग्रह की बात करते हैं। तो मित्रों, बुध जो ग्रह जो है वर्तमान में अपनी समराशि मेष में संचार कर रहे हैं। मेष राशि के विषय में हम आपको बता चुके हैं, आपकी कुंडली के सप्तम भाव में स्थित है। और जहां पर ये इनका संचार हो रहा है बुध का मेष राशि में, वह अस्त अवस्था में है और मार्गी अवस्था में वर्तमान में। और नौ मई को ये इस राशि से अपना राशि परिवर्तन करके यहां से निकलेंगे और अपनी मित्र राशि वृषभ में प्रवेश करेंगे आपकी कुंडली के अष्टम भाव में। तथा यहां पर ये सोलह मई को पश्चिम में उदय होंगे इस राशि में, वृषभ राशि में। तथा चौबीस मई को मित्रों फिर ये अपना राशि परिवर्तन करेंगे और ये वृषभ राशि से निकल करके अपनी स्वयं की राशि मिथुन में प्रवेश इनका होगा। और मिथुन राशि आपके कुंडली के नवम भाव, जिसको हम नाइन्थ हाउस भी कहते हैं, भाग्य भाव कहते हैं, उसमें इनका प्रवेश होगा। और यहां पर फिर इनकी जो युति है वो अपने परम मित्र ग्रह राहु के साथ बनेगी। गुरु बृहस्पति, मित्रों गुरु बृहस्पति वर्तमान में अपनी नीच राशि मकर में उनका संचार हो रहा है, कर रहे हैं वो अपने समग्रह शनि के साथ, और पूरे माह ये इसी राशि में ही संचार इनका होता भी रहेगा। लेकिन ये मकर राशि, जैसा कि आपको हम बताया है भी कि ये आपके कुंडली के चतुर्थ भाव यानी कि फोर्थ हाउस में स्थित है, उसमें इनका संचार शनि के साथ अपने समग्रह के साथ पूरे माह इसी प्रकार चलता रहेगा। लेकिन 14 मई को ये यहां पर वक्री होंगे। वक्री का मतलब उल्टी चाल चलना आरंभ करेंगे। शुक्र ग्रह, शुक्र ग्रह जो कि वर्तमान में अपनी स्वयं की राशि वृषभ में संचार कर रहे हैं मित्रों, अपने ही घर में है तथा पूरे माह ये इसी ही राशि में अपने ही घर में संचार इनका होगा। लेकिन 9 मई से इनकी युति अपने मित्र ग्रह बुध के साथ बनेगी इस राशि में, जो कि 24 मई तक बनी रहेगी तथा 14 मई से इनकी युति माह के अंत तक अपने शत्रु ग्रह सूर्य के साथ बनेगी। 13 मई को ये वक्री होंगे यानी कि उल्टी चाल चलना आरंभ करेंगे एवं 31 मई को फिर ये पश्चिम में अस्त हो जाएंगे। शनि ग्रह, शनि ग्रह वर्तमान में अपनी स्वयं की राशि मकर में संचार कर रहे हैं, जैसा कि अभी हमने आपको बताया है, अपने समग्रह गुरु बृहस्पति के साथ, और इनका इसी राशि में संचार चलता रहेगा पूरे माह। ये जो है 11 मई को वक्री होंगे यानी उल्टी चाल चलना आरंभ कर देंगे। राहु ग्रह, मित्रों राहु ग्रह अपनी मित्र एवं उच्च राशि मिथुन में संचार करते रहेंगे पूरे माह इसी प्रकार। और मिथुन राशि आपको बता चुके हैं कि आपके कुंडली के नवम भाव में स्थित है। केतु ग्रह, केतु ग्रह भी मित्रों अपनी उच्च की राशि धनु में पूरे माह इसी प्रकार संचार करते रहेंगे और धनु राशि आपके कुंडली के तृतीय भाव यानी कि थर्ड हाउस में स्थित है। यह था मित्रों आपके गोचर में ग्रहों की वर्तमान स्थिति। इसी के ही आधार पर आपकी ये राशिफल तैयार हुआ है, जिसकी चर्चा अब हम आपसे करेंगे। और सर्वप्रथम आपके साथ हम चर्चा करेंगे व्यवसाय को लेकर आपके। तो मित्रों इस माह आप तुला राशि के जो जातक हैं उनके ग्रहों की जो स्थिति है उसको अगर हम देखते हैं तो यह कह सकते हैं कि आप अपने कार्य क्षेत्र यानी रोजगार या व्यापार में माह के मध्य तक तो सफल रहेंगे, लेकिन उसके पश्चात मिले जुले परिणामों की प्राप्ति ही हो पाएगी। लेकिन इन सब के अतिरिक्त आपका भाग्य अचानक उदय हो सकता है इस माह, जिसका सीधा प्रभाव आपको अपने रोजगार और व्यापार में नजर आएगा भी। हालांकि हालात संघर्ष वाले तो पूरे माह बने रहेंगे, संघर्ष तो आपको करना पड़ेगा और ऐसा नहीं है कि बिना परिश्रम किए आपको अपने मनपसंद परिणामों की भी प्राप्ति हो जाए, ये ये संभावना इसकी नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है। आपके ग्रह आपसे काफी अच्छा खासा परिश्रम करवाएंगे इस माह। वैसे आपका स्वभाव काफी आलसी किस्म का रहेगा। इस माह आप कार्यों को पूरा करने में कुछ टाल मटोल करना चाहेंगे, मगर परिस्थितियां इन सब की इजाजत आपको नहीं देंगी। क्रोध की अधिकता या चिड़चिड़ा स्वभाव भी माह के मध्य तक बना रहेगा, कुछ थोड़ा ज्यादा भी रह सकता है। और माह मध्य के उपरांत मित्रों इसमें कमी आएगी। आप इस माह छोटी दूरी की यात्राओं से बचें। यदि आप अपने कार्यों को लेकर यात्रा पर जाते हैं मित्रों, तो ये आपके लिए लाभकारी नहीं रहेगा ग्रहों के अनुसार। लेकिन साथ ही आपको यह भी बताना चाहते हैं कि आपके जीवन में शनि की ढैया का प्रभाव भी बना हुआ है। हमारा मतलब आपको बिल्कुल भी डराने का नहीं है, यहां पर सिर्फ इतना ही समझाना है और कहना है कि ढैया का प्रभाव होने से जीवन में कुछ थोड़ी चुनौतियां बढ़ जाएंगी, बढ़ सकती हैं। तो कार्यों को पूरा होने में विलंब भी हो जाता है इसके कारण, और इसी कारण मानसिक तनाव भी पैदा होता है। और अगर शनि की स्थिति अच्छी है तो फिर इस प्रकार के प्रभाव में कमी रहती है। वित्तीय स्थिति, इस माह के मध्य तक आपके धन की स्थिति काफी सुदृढ़ मजबूत रहेगी। उसके पश्चात धन के आगमन में कुछ रुकावटें आपको पेश आएंगी। वैसे पूरे माह आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी बनी रहेगी। सुख सुविधाओं के होते हुए भी उनका लाभ आप नहीं ले पाएंगे। कार्यों में व्यस्तता के कारण धन का संचय भी आप इस माह कर पाएंगे। प्रेम संबंध, प्रेम संबंधों की चर्चा करते हैं आपके साथ। तो मित्रों, इस माह आप अपने प्रेम संबंधों में सफल नहीं हो पाएंगे, क्योंकि ग्रहों का सहयोग इस दिशा में आपको इस माह नहीं मिल रहा है। अगर आप इस दिशा में प्रयास करते हैं तो सफलता आपको प्राप्त नहीं हो सकेगी। पारिवारिक संबंध, पारि-, परिवार के साथ आपके संबंध बहुत ही सामान्य ढंग से बने रहेंगे। महामध्य के उपरांत इन संबंधों में नरमी गर्मी बन सकती है। विवाहित व्यक्तियों के वैवाहिक संबंधों में भी कुछ उतार चढ़ाव की स्थिति बनेगी। शिक्षा, शिक्षा संबंधित परिणाम इस माह आपको मिले जुले ही प्राप्त होंगे, लेकिन अगर आप उच्च शिक्षा प्राप्ति हेतु विदेश जाना चाहेंगे तो आप जा पाएंगे। अगर आप प्रयास करेंगे तो उनमें आप सफल होंगे। संतान, तो महा, इस माह जो है मित्रों, आपको अपनी संतान की ओर से कुछ विशेष परिणामों की प्राप्ति तो नहीं हो पाएगी, या फिर कह सकते हैं कि परिणामों की प्राप्ति में कुछ समस्याएं पेश आ सकती हैं। स्वास्थ्य, वैसे तो इस पूरे माह ही आपको अपने स्वास्थ्य की ओर बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता है, विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, हमारा आपको यह सुझाव है। लेकिन माह मध्य तक ज्यादा शारीरिक समस्या पैदा हो सकती है। आप इस बात का, वैसे तो आपको हम, हमारी यही सलाह रहेगी कि आप पूरे माह अपने स्वास्थ्य की ओर विशेष ध्यान दें। उपाय, ऐसे कौन से उपाय करें मित्रों कि जिससे आपके शारीरिक कष्ट, मानसिक, आर्थिक, इनमें या तो कमी आए या इनमें आप इनसे आपको पूरी तरह से छुटकारा हो। तो छोटे-छोटे कुछ उपाय आपको बता देते हैं, उनको आप नियमित रूप से कीजिएगा, निश्चित रूप से आपको उनका लाभ प्राप्त होगा। शनिवार के दिन संध्या के समय शनि मंदिर जाकर सरसों के तेल का दीपक जलाएं और वहीं पर बैठकर शनि के मंत्रों का जप करें, या शनि चालीसा का भी पाठ आप कर सकते हैं। शनि मंत्र है ओम शम शनिश्चराय नमः, ये है मंत्र। इसका आप कम से कम तीन माला अवश्य करें। और मंगलवार के दिन हनुमान जी की प्रतिमा के सम्मुख तेल का दीपक जलाकर मीठे कुछ मिठाई का प्रसाद चढ़ाकर हनुमान चालीसा का पाठ भी अवश्य करें। नित्य प्रतिदिन गुरु बृहस्पति के मंत्रों का भी आप जाप कम से कम तीन माला अवश्य करें। ओम ब्रह्म बृहस्पताय नमः, ये है गुरु बृहस्पति का मंत्र। इसकी भी तीन माला आप करेंगे और ये छोटे छोटे उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से आपको इनका लाभ प्राप्त होगा पूरे माह मई के महीने में। तो मित्रों, यह था आप तुला राशि के जातकों का माह मई 2020 का राशिफल। आपको पसंद आया है तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही जो बेल आइकन है उसको अवश्य दबाएं ताकि जो भी हमारे नए नए कार्यक्रमों के वीडियोज हैं वो भी आप तक आसानी से पहुंच सकें और आप उनका भी समय अनुसार लाभ प्राप्त कर सकें।